उत्तर प्रदेश पुलिस के अमानवीय चेहरे से अगर आपको रूबरू होना है तो जाइए Kannauj के सौरिख थाने में, जिसका यह वीडियो वायरल हो रहा है। यह दिव्यांग वहां पर मीडिया के सामने यह गुहार लगा रहा है कि उसे इंसाफ दिया जाए, क्योंकि पुलिस वालों ने उसकी बुरी तरह से पिटाई की। पुलिस वाले कह रहे हैं कि यह उनका काम है, लेकिन एक दिव्यांग की पिटाई करना क्या नाइंसाफी नहीं? इस सवाल का जवाब कौन देगा?
आप हमें आपने हमारे ऊपर थप्पड़ चलाया, दवा दिलाने मेरे इसमें भी रोड पड़ी, तब मैंने कहा मुझे थाने ले चलो, कानून मेरे के लिए भी है। ये गलत कर रहा भाई, ये कानून गलत कर रहा भाई, मेरे साथ सच्चाई सच्चाई का अन्याय होना चाहिए भाई, मैं अपना अन्याय मांगूंगा भाई। आप सीधी बात, मुझे अन्याय चाहिए भाई। हाँ मेरा भाई, मेरी भी इज्जत है भाई, मैं मेहनत से कमाता हूँ, किसी सामने हाथ नहीं फैलाता हूँ। मैं मैं भाई मैं अपना इज्जत चाहता हूँ भाई, बस सर मैं इज्जत चाहता हूँ बस। सहयोग मुझे भाई समझ के मेरे जूता मार लेते नहीं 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 पुलिस की धमकी दिखा के मैंने गलती नहीं करी सर जी, कसम से सर जी मैं कहता हूँ, लेकिन फिर भी मुझे पीटा सर जी। क्यों मुझे पीटा भाई? हैं मैं बच्चे दवाना, मैं अगर रॉन्ग साइड में हूँ या गलत साइड में हूँ तो आप बताइए। हैं मैं साइड में बिल्कुल जायज में था। हाँ? तो सर जी मेरे कान में इतनी तेज मारा, मुझे कम सुनने लग गया कसम से। ये देखो ये बैठे, मैंने कहा भाई मैंने आपको कुछ नहीं बोला, पूछो नहीं बोला, अगर बोला नहीं हो तो बताइए आप फिर क्यों मार रहे मुझे? हैं आपका ये है कानून है? मेरे पास हथियार नहीं है। देखो सर मेरा ये भी टूटा पड़ा सर जी, मैं अपने बच्चे को दवा दिलाने आया और ये रहा सर जी जो भी है सर। मैंने कहा सर जी मैं आपको कुछ नहीं बोला, अब आगे बात मुझे इनने पीटा सर जी। हाँ मुझे ये भी मेरे रोड पड़ी सर जी, मेरा कंपनी में एक्सीडेंट हो गया। मैं अपनी इज्जत से कमाता हूँ, किसी को गलत नहीं बोलता हूँ सर जी। कोई अगर मेरे खिलाफ कह दे, मेरे सौ जूता मारो, मुझे केस में रफा दफा कर दो, लेकिन सर जी मेरा करा सर जी देख लो आप सर जी, आप ही लोग हो सर जी। देखो मुझे सर जी विनोद मारा, अगर मैं गलत चला हूँ सर जी तो मुझे गलत बात दी सर जी। मेरी इज्जत ही नहीं कोई, मैं गरीब हूँ तो मैं इज्जत कमाता हूँ तो मेरी बेइज्जती रहे। इनका जैसे औकात होगी मुझे मरने की। मुझे सच्चाई मिलनी चाहिए। अगर मेरी गलती है तो मुझे जेल करवाओ, मैं नहीं कहता। नहीं तो इसको सुनो, चाबी फोन ऐसे ही ले लिया, मैंने गिरा दिया, ये कहीं भी गिराया ये भरेगा। हाँ,
तो इस वीडियो में देखा आपने किस तरह से यह दिव्यांग अपनी आप बीती सुना रहा है, किस तरह से पुलिस के अमानवीय चेहरे को वो दुनिया के सामने ला रहा है। इसके बाद उत्तर प्रदेश पुलिस कहती है कि उन्हें अत्याचारी क्यों कहा जाता है।